Uh. Yeah. Uh.
Hello everyone, welcome back. आज का मार्केट गैप अप ओपनिंग होने के बाद में कंसोलिडेशन में पूरा चला गया, यानी कि यहाँ पे क्या था कि नए बायर हमें मिल नहीं रहे थे। तो मैंने ग्रुप में बताया था कि एक टाइम यहाँ पे हमें एक डिप मिल सकता है, क्योंकि हमें नए फ्रेश बायर मिलेंगे तभी हम यहाँ से ऊपर जा सकते हैं। आज यहाँ पे देखेंगे तो एक छोटी सी रेंज में ही हमने यहाँ पे ये पूरा टाइम बिता दिया। कल के लिए इंपॉर्टेंट जो लेवल रहेगा, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं ये लेवल को इंपॉर्टेंट मानेंगे कल के लिए, पर हमें यहाँ पे थोड़ा सेफर साइड जाना है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा 18,555। अगर इसके नीचे जाता है तो ही हम यहाँ पे शॉर्ट करेंगे, तब आपका यहाँ पे 490 तक आ सकता है यहाँ से, यानी कि नीचे 60 पॉइंट के आसपास। और banknifty का बा-, बात करें तो वहाँ पे क्या था कि मैंने यहाँ पे इस लेवल के आसपास था जब मार्केट, तो मैंने बताया था कि ये ट्रेंड लाइन बने या और इसके ऊपर यहाँ पे सस्टेन करेगा तब हम बाय करेंगे। तीन बार अटेम्प्ट किया, यहाँ पे इस लेवल के ऊपर नहीं गया तो यहाँ पे हमारा बाय एक्टिवेट नहीं हुआ था और फिर यहाँ से एक डीप भी आया और वापस इस जगह पे क्लोज हुआ। कल के लिए जो आपका इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा वो रहेगा 125। फ्लैट ओपनिंग होने के बाद में हायर चांस रहेगा कि ये लेवल के ऊपर निकलता है तो हम फिर से बाय कर सकते हैं। तो कल के लिए भी ध्यान में रखना, 14,450 इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए ऊपर जाने के टारगेट के लिए। और कल fin nifty का एक्सपायरी है तो इसको भी हमें ध्यान में रखना है, ये भी अच्छा सा यहाँ पे एक कंसोलिडेशन जोन में है। तो यहाँ पे आपको ध्यान में क्या रखना है, जब तक 460 के ऊपर सस्टेन करता है बाय ऑन डीप रहेगा, शॉर्ट कवरिंग आपको जो मिलेगा वो यहाँ पे इस लेवल के ऊपर 585 के ऊपर आपको एक अच्छा सा शॉर्ट कवरिंग मिलेगा। जो कल अच्छा यहाँ पे मार्केट रहा, साथ दिया नए फ्रेश बायर ने, तो आपको यहाँ पे ये 19,800 और वर्स्ट केस 19,950 तक भी जाता हुआ देख सकता है, क्योंकि एक्सपायरी है। अगर शॉर्ट कवरिंग आया तो आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा मुनाफा दे सकता है। अब इसका सबका हम यहाँ पे डेली चार्ट देख लेते हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। दोनों के अगर आप कैंडल देखते हो इंडेक्स की, यानी nifty एंड bank nifty, तो आपको यहाँ पे एक bearish candle देखने को मिल रहा है। जहाँ पे हमारा ओपनिंग हुआ था वहाँ से हमने एक काफ़ी अच्छा सा एक हाई बना के फिर से यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। ये जो कैंडल है शूटिंग स्टार कैंडल बना हुआ है। ये एक्टिवेशन तभी होगा जब इसके लो के नीचे हम यहाँ पे 15 से 20 मिनट सस्टेन करेंगे। इसमें शॉर्ट कवरिंग और ट्रैप कब होगा, जब हम यहाँ पे कल ओपन होंगे 44,390 के ऊपर। 44,390 के ऊपर यहाँ पे ओपन होते हैं तो फिर से शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी, जो आपको लेके जाएगी 650 से लेके 800 तक आपको ऊपर लेके जा सकता है। नीचे में यहाँ पे क्या है, ये गैप अभी यहाँ पे है जिसका हाई है यहाँ पे 44,060 यानी कि 250 पॉइंट के आसपास है। पर जब तक वो जो लेवल मैंने आपको बताया वो ब्रेक नहीं होता तब तक तो हमें बाय ऑन डीपी करना है। 18,260 का लेवल ध्यान में रखना है एक, क्योंकि वो अगर टूटा तो आपको 100 पॉइंट का वहाँ पे एक डाउन साइड का मूव मिल सकता है। दो तीनों में सिमिलर सा ही कैंडल बना हुआ है, तो इसमें जो ध्यान में रखना है जो अभी मैंने लेवल बताया nineteen nineteen thousand five hundred and eighty five का। स्टॉक की बात करें तो reliance आज एक यहाँ पे परफेक्टली डोजी कैंडल बना हुआ है। ये एक होल्ड कैंडल रहता है क्योंकि क्या होता है एक कंटिन्यू मूव होता है उसके बाद में डोजी कैंडल बनता है, तो वहाँ से कंटिन्यूएशन भी हो सकता है और रिवर्सल भी हो सकता है। तो आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है कि यहाँ पे किस हिसाब से आगे ट्रेड बनता है, क्योंकि कंटिन्यूएशन में क्या होता है कि अगर उसी के जैसे यहाँ पे आप देखोगे यहाँ से जब मार्केट ये reliance ने चलना चालू किया था, यहाँ जाके एक, एक दोजी बना, नेक्स्ट दिन क्या हुआ उसके ऊपर ही खिला खुला यहाँ पे और यहाँ से कंटिन्यूएशन। तो अगर कल हम यहाँ पे ओपन होते हैं 25, 26 से लेकर 30 के बीच में और हम वापस ये 20 को टच नहीं करते हैं तो ये आपको यहाँ से कंटिन्यूएशन देखने को मिल सकता है, जो आपको यहाँ से पहले लेके जाएगा 46 के आसपास और उसके ऊपर जाता है तो फिर हमारा ये जो ट्रेंड लाइन है वो हमारा टारगेट ओपन है। sbi यहाँ पे दो बुलिश कैंडल बना हुआ है, इसका जो डिविडेंड है वो आने वाला है थर्टी फर्स्ट को ग्यारह रुपये है। तो यहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से ये ग्यारह रुपये ऊपर जा सकता है, यानी six zero eight point eighty तक जाएगा। और फिर जब यहाँ पे नेक्स्ट डे आपको ये देखने को मिलेगा कि एक फॉल आ रहा है यानी कि डिविडेंड है, तो यहाँ से आपको ये नीचे भी आता हुआ दिखेगा और वापस सपोर्ट लेके ऊपर जाएगा। तो Price Action के हिसाब से एक और ग्रीन कैंडल यहाँ पे बन सकता है, तो आप इसको बाय करके चल सकते हो। itctc काफ़ी अच्छा सा ब्रेकआउट हुआ कल, I think इसका रिजल्ट है थर्टी फर्स्ट को है, सॉरी। और आज इसने वॉल्यूम के साथ यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है। हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है यहाँ पे ट्रिपल सिक्स है, तो आज के हाई के ऊपर निकलता है तो बाय करना है इसको। Option चेन की बात करता है तो पहला है यहाँ पे fin nifty का Option चेन, क्योंकि कल इसका एक्सपायरी है तो देख लेते हैं पहले इसको। अगर यहाँ पे आप देखते हो तो 19,500 एक सपोर्ट का काम करेगा, जो अभी मैंने बताया 460 एक काफ़ी अच्छा सा सपोर्ट है। तो 460 500 के बीच में अगर कहीं मिलता है और होल्ड करता है तो वहाँ पे आप बाय कर सकते हो। जब तक ये 19,500 होल्ड करेगा तब तक आपको यहाँ पे एक और अटेम्प्ट देखने को मिलेगा, जो होगा वो 19,600 के ऊपर। कल अगर मार्केट गैप अप ओपन होता है 19,600 के ऊपर तो ये यहाँ पे जिन्होंने भी ये कॉल आज जो शॉर्ट किया है वो लोग यहाँ पे ट्रैप होंगे और आपको ये फर्दर ऊपर लेके जाएगा। वो शॉर्ट कवरिंग हमारे लिए काफ़ी अच्छा होगा। नेक्स्ट क्या हो सकता है कि आपको पूरे दिन यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग हो, यानी फ्लैट ओपनिंग होती है और साइडवेज निकल जाता है 19,600 के आसपास। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि सेकंड हाफ में जैसे ही फिर वो जो हाई बन, बना होगा उसके ऊपर जैसे सस्टेन करता है आप बाय करोगे हीरो ज़ीरो 19,600 का कॉल लोगे और उसको होल्ड करोगे एंड तक, आपको वहाँ पे पैसा मिलेगा।
नेक्स्ट है हमारा nifty. तो nifty में अगर देखते हैं डेटा तो हमें इन द मनी अभी भी यहाँ पे शॉर्ट दिख रहा है और जो इन द मनी कॉल है वहाँ पे हमें लॉन्ग अनवाइंडिंग देखने को मिल रहा है। 18,600 यहाँ पे 38 लाख आज यहाँ पे शॉर्ट हुआ है, ऑपोजिट साइड 53 पुट में ज़्यादा शॉर्ट हुआ है कंपेयर टू यहाँ पे कॉल की साइड, तो हमें हमारे लिए ये अभी एक सपोर्ट का काम करेगा। अगर ये 18,630 के ऊपर ओपन होता है तो हम उसको 670 से 673 और 692 के लिए तक जा सकता है ऊपर की साइड। तो यहाँ पे आप बाई की साइड बैठ सकते हो। अगर यहाँ पे डीप मिलता है 850, 805, 18,555 को होल्ड कर जाता है तो भी आप वहाँ पे एक बाय कर सकते हो। पर बाय आपका तभी बनेगा जब 605 के ऊपर सस्टेन करेगा। नीचे की साइड आपको यहाँ पे सपोर्ट भी वही करेगा 555 का। ऊपर में शॉर्ट कवरिंग जो देखने को मिलेगा उसके लिए आपको जो मॉनिटर करना है 18,700 का पुट ध्यान में रखना है। वहाँ पे इंक्रीज होता है तो आपको ये फर्दर ऊपर जाता हुआ दिखेगा। 18,800 हाईएस्ट OI है। Banknifty 44,000 काफ़ी अच्छा सा यहाँ पे आज देखा, यानी कि हमारा जो सपोर्ट है वो 44,000 है, 33 लाख ओपन है, तो वो एक ब्रेक होना अभी ये एक्सपायरी के लिए तो ये होल्ड कर जाएगा। तो अगर किसी को शॉर्ट करना है तो 44,000 के नीचे का कोई भी पुट आप शॉर्ट कर सकते हो। और आपको यहाँ पे कॉल शॉर्ट करना है तो थोड़ा ध्यान में रखना है, क्योंकि क्या होगा कि शॉर्ट कवरिंग आएगा तो ये जो कॉल में अभी भी जो लोग फंसे हैं यहाँ पे आप देखोगे तो 19 लाख यहाँ पे 44,000 है, जिसका प्राइस ऑलरेडी 420 पहुँच चुका है। कल अगर ये यहाँ से फर्दर ऊपर खुल जाता है तो ये प्राइस उनको फर्दर प्रेशर करेगा एग्जिट करने के लिए। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा सा ये एक स्क्वीज़ हो सकता है। 500 के ऊपर जैसे यहाँ पे सस्टेन होता है तो आपको एक अच्छा सा अप मूव क्विकली देखने को मिलेगा, जो आपको 44,700 से लेके 900 तक लेके जा सकता है। ग्लोबल क्यूज़ की बात करें तो आज यूएस मार्केट क्लोज रहेगा, तो हमारे पास इतना वहाँ से कोई डेटा या तो क्लू क्यूज़ नहीं आने वाले हैं। तो अभी की देखेंगे तो एस जी एक्स nifty एक फ्लैट 4% के आसपास चल रहा है। बाकी सारी चीज़ देखेंगे तो यहाँ पे जो हमारा ट्रेंड लाइन है उसी के आसपास होल्ड कर रहा है। जैसे ये डिसीजन आएगा पॉसिबल है हम यहाँ से एक फॉल देख सकते हैं। यूएस यूएस बॉन्ड इन यहाँ पे भी एक दोजी कैंडल बना हुआ है, इसका जो रेजिस्टेंस है वो 3.91 है और हमारा आईएनआर भी रेजिस्टेंस लेके यहाँ से फॉल करता हुआ दिख रहा है। 12.29 वीक्स है, 3.34% आज बढ़ा हुआ है। वापस चलते हैं हमारे इंट्राडे चार्ट पर। तो इंट्राडे में देखेंगे तो हमें यहाँ पे जैसे हमने डिस्कस किया कि ये पूरा एक यहाँ पे स्क्वायर बन चुका है, यानी कि एक रेक्टेंगल के अंदर ही हम ट्रेड कर रहे हैं। अच्छी चीज़ क्या है कि हमने यहाँ पे ये ब्रेकआउट ब्रेकडाउन नहीं दिया है कि यहाँ पे क्यों फंसे लोग कि यहाँ से जैसे ही नीचे आ रहा था, पहला एक्सपेक्टेशन उनका क्या होता है, गैप फिल करेगा। मार्केट ने क्या किया, दूसरे ही कैंडल में ऊपर लिया। अब जब यहाँ पे ट्रेड ये कैंडल है, ये कैसा है कि इसके आसपास जाके क्लोज हुआ, यानी कि यहाँ पे फिर से इनवाइट किसको किया, बायर को, सेकंड कैंडल में इसको वापस, यानी कि आपने अगर यहाँ पे पुट लिया तो एस एल, कॉल लिया तो एस एल, पुट लिया फिर से एस एल, कॉल लिया फिर से एस एल, उसी जगह यहाँ पे ये पूरा साइडवेज होके चला गया है। अगर किसी ने ऑप्शन शॉर्ट किया है तो उसको कम नुकसान हुआ होगा, कॉल कॉल बायर को यहाँ पे ज़्यादा नुकसान हुआ होगा। अगर हमें यहाँ पे ध्यान में रखना है तो हमारे लिए लेवल जो रहेगा वो यहाँ पे जो अभी 555 का हम यहाँ पे लाइन करके रखते हैं, जब तक इसके नीचे नहीं जाता हम शॉर्ट नहीं करेंगे। गैप डाउन अगर ओपन होता है, इस लेवल के आसपास होता है और पहला ही कैंडल ऐसा हैमर कैंडल बनता है तो उसके हाई के ऊपर बाय करना। आपका पहला जो यहाँ पे टारगेट होगा वो ये जो ट्रेंड लाइन आ रही है वहाँ आपका पहला टारगेट होगा। उसके ऊपर फिर निकलता है तो हमारा यहाँ से फिर से एक ऊपर यानी 673, 692 तक हम जा सकते हैं। तो हमारा यहाँ पे ऊपर का जो टारगेट है वो आएगा 92 के आसपास आता है, ये आएगा हमारा 92 के आसपास हमारा टारगेट बनता है। जब यहाँ पे यहाँ पे 55 के नीचे ब्रेक करता है तो ये गैप फिल कर देगा और फिर आप यहाँ पे आपका प्रॉफिट भी बुक कर सकते हो। फिर से यहाँ पे कोई भी बुलिश कैंडल मिलता है तो बाय करना, आपका टारगेट रहेगा 555 रहेगा और फिर यहाँ पे क्लोजिंग के आसपास यानी 18580 आपका सेकंड टारगेट रहेगा। यहाँ पे मेरा अभी भी व्यू बायो डिप्स ही रहेगा, मैं अभी भी यहाँ पे शॉर्ट करने में इतना कंफर्टेबल नहीं हूँ। Banknifty यहाँ पे हमें जो ध्यान में रखना है वो क्या है कि जो अभी डिस्कस किया 260 का लेवल 260 के नीचे जाता है तो यहाँ पे हम थोड़ा एक शॉर्ट कर सकते हैं 100 150 पॉइंट के लिए, नहीं तो आप वेट करना है। जैसे ये कैंडल है यहाँ पे 430 का कैंडल, तो उसमें 20 पॉइंट्स और ऐड कर दो और 450 के ऊपर सस्टेन करता है तो आप बाय करना, आपके लिए 635 और फिर ऊपर में यहाँ पे 635 कर देते हैं और उसके ऊपर फिर आएगा यहाँ पे 800 के आसपास हम जाता हुआ देखेंगे, 790 हमारा यहाँ पे टारगेट सेकंड रहेगा। तो ये दो टारगेट के लिए आप बाय कर सकते हो। कब? जब यहाँ पे 460 के ऊपर सस्टेन करता है तो 460 भी आपको अगर लगाना है तो यहाँ पे आप सॉरी 450 तो आप यहाँ पे एक लगा सकते हो कि इसके ऊपर गया तो हमें यहाँ पे एक अच्छा सा बाय मिल सकता है। दो दो टारगेट ऊपर की साइड हमें मिलेगा, यानी कि हम यहाँ पे ट्रेड करेंगे दो सौ ढाई सौ पॉइंट के लिए। नीचे में हमें कब शॉर्ट करना है? शॉर्ट के लिए अभी हमें ये लेवल के नीचे ही शॉर्ट करेंगे 960 के नीचे, तब तक हमारा बाय ऑन डिप का ही प्लान रहेगा। इसमें अगर हमें यहाँ पे आ, ये फ्लैग पैटर्न बनाना है तो हम एक ऐसे करके भी कर सकते हैं। इसको पहला एक यहाँ से बनेगा ये थोड़ा बहुत ही बड़ा हो जाता है, इसको इससे अच्छा है हम लोग ट्रेंड लाइन बना देते हैं। ये ट्रेंड लाइन काम में आएगा, क्योंकि क्या होगा यहाँ से अगर ब्रेकआउट आता है तो पहले ये होल्ड करेगा, जहाँ से ये लाइन भी आता है। तो आप क्या करोगे, यहाँ पे एक ऐसा लाइन यहाँ से ड्रॉ कर दोगे, तो जब तक ये लाइन के हम नीचे ट्रेड कर रहे हैं हमें यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं लेना है। अब हमारा बन गया ये एक बाइंग जोन, इसके ऊपर निकले तो हम बाय करेंगे। हमारा टारगेट यहाँ पे जो अभी डिस्कस किया आगे, वैसे 680 से लेके 800 तक भी हम जा सकते हैं, तो इसमें बाय रह, बाय में रहना। शॉर्ट के लिए, शॉर्ट के लिए हमें 460 के नीचे ही शॉर्ट करना है। फिर हमारा क्या होगा कि टारगेट यहाँ तक एक बार ये आ सकता है सपोर्ट लेने के लिए, ये फर्स्ट रहेगा और सेकंड आपका रहेगा 355। तो ये दो टारगेट के लिए शॉर्ट कर सकते हो, यानी नीचे 100 पॉइंट ऊपर में 200 पॉइंट हमारा कल के लिए प्लान रहेगा। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों आज का वीडियो पसंद आया होगा और कुछ अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.